Hello friends, welcome back. मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं इम्यून सिस्टम को लेकर के, यानी कि शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को लेकर के, यानी शरीर के अंदर रोगों से लड़ने वाली जो ताकत होती है उसको हम कैसे बढ़ाएं, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो इसे समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है हर इंसान के लिए, क्योंकि जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आज के डेट में एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन बहुत ही ज्यादा हो रहा है। तो एक्चुअली ये सारे जितने भी वायरस हैं, अगर आपके अंदर आपकी इम्यूनिटी पावर यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर बूस्ट रहे, बलवान रहे, तो ये सारे के सारे वायरस आपको जो है इन्फेक्टेड नहीं कर पाएंगे, आपको किसी भी प्रकार का हानि नहीं पहुंचा पाएंगे। तो इसे प्रॉपर समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेकर के आऊं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज लेकर के आने वाला हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं मेन टॉपिक पर। तो आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं इम्यून सिस्टम को कैसे बूस्ट करें। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसके कारण क्या होते हैं, कि एक्चुअली इम्यून पावर यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर आपकी कम होती है तो इसके क्या कारण होते हैं और इसकी क्यों जरूरत है। जरूरत की अगर हम बात करें तो एक्चुअली क्या होता है कि जैसे कोई भी वायरस जो हवा में है वो एक डेड पार्टिकल है, बहुत ही छोटा कण है, वो हवा में घूम रहा है जो एक्टिव नहीं रहता, लेकिन वो आपके बॉडी के अंदर जाते ही एक्टिव होता है। जैसे आप सांस लेते हैं, सांसों के माध्यम से जब वो आपके बॉडी के अंदर जाता है तो वो एक्टिव होने की कोशिश करता है, वो एक्टिव हो जाता है। तो ये वायरस जो होते हैं हवा में होते हैं, वो आपके बॉडी में जाते हैं, वो एक्टिव हो जाते हैं। लेकिन वो एक्टिव से रोकने के लिए, वो एक्टिव ना हो, उसके लिए जरूरी है कि आपके बॉडी के अंदर इम्यून पावर का बूस्ट रहना। आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर बलवान है तो वो वायरस आपके बॉडी में एक्टिव नहीं हो पाएंगे। वही होता है इम्यून पावर, जिसको बूस्ट करने की जरूरत है आज के डेट में। तो अगर हम कारणों की बात करें तो सबसे बड़ा कारण आपका गलत खान पान है, या फिर वजन का बहुत ही ज्यादा बढ़ जाना या बहुत ही ज्यादा कम होना, यह भी एक कारण बनता है। अत्यधिक धूम्रपान या फिर नशा करना, ज्यादा एलोपैथ दवा का चल जाना या फिर ज्यादा बार बार कोई सा भी पेन किलर लेना, ये एक बहुत बड़ा कारण बनता है आपके इम्यूनिटी लो करने का। पौष्टिक आहार का ना लेना, हमेशा टेंशन व तनाव में रहना, पूरी नींद का ना लेना, ये सब सारे कारण बनते हैं। तो सबसे पहले आपको ये सारे कारणों पर काम करना होगा, खान पान आपको सही करना होगा और इससे रिलेटेड जितनी सारे रीजंस मैंने बताए इस पर आपको जो है सबसे पहले काम करना पड़ेगा। अगर आप इस पर काम नहीं करते हैं, आप अपनी दिनचर्या को सही नहीं करते हैं, तो सिर्फ दवाइयों से उतना पॉसिबल नहीं हो पाएगा।
तो इस तरीके से जब वीक होगा आपका इम्यून पावर, जब आपका वीक होगा तो उस कंडीशन में जो ये यानी कि जो वायरस है जब आपके शरीर में इंटर करते हैं तो ये एक्टिव हो जाते हैं। एक्टिव होने के बाद जो सबसे पहले जो लक्षण आपका आता है वो सर्दी जुकाम, छींके आना स्टार्ट होता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, बुखार हो जाता है, जिसको वायरल फीवर के नाम से आपने सुना होगा। ये सारे लक्षण आते हैं, खांसी आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारे नॉर्मल इसके लक्षण होते हैं जिससे ये स्टार्ट होता है, उसके बाद ही ये बड़ा रूप लेता है। तो ये जब भी आपको प्रॉब्लम होती है तो आपको ये मानना, जिनको बार बार ये प्रॉब्लम हो जाती है, मौसम बदलता है, मैक्सिमम लोगों को ऐसा देखा गया है, सर्दी से जब गर्मियां स्टार्ट होगी तो उनको हो जाएगा इस टाइप का वायरल इन्फेक्शन जो घेर लेता है, क्योंकि उनका जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बहुत ही कम है, इम्यून सिस्टम उनका सही नहीं है, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम आती है। तो ये सारे लक्षण इसके देखे जाते हैं। तो इसके बाद अगर हम उपाय की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम घरेलू उपाय की बात करते हैं। तो घरेलू उपाय के बारे में अगर हम बात करें तो आपके किचन में जो है रखा हुआ काली मिर्च, जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है, ये आपके बॉडी का रेजिस्टेंस को बढ़ाती है, जिससे आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ता है। तो काली मिर्च को किसी भी रूप में आपको जरूर सेवन करना चाहिए। उसके बाद है आपके किचन में हल्दी, जो कि बहुत ही पावरफुल है। यह बहुत ही best antibacterial, antiviral, anti fungal गुणों से भरपूर है। तो इसका सेवन आपको जरूर करना चाहिए। बेहतर होगा कि सुबह खाली पेट अगर आप एक चौथाई चम्मच गुनगुने पानी में डाल करके मिक्स करके अगर पीते हैं तो इसका असर बहुत ही पॉजिटिव होता है। उसके बाद जो है आप रात में सोने से पहले दूध के अंदर पका करके भी आप जो है यानी हल्दी वाला दूध भी आप ले सकते हैं। तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स आपकी काफी दूर रहेंगी। उसके बाद है कच्चा लहसुन। इसके अंदर विटामिन ए, सल्फर और जिंक पाया जाता है, जिसकी वजह से यह आपके इम्यून पावर को बूस्ट करने में काफी मदद करता है। तो कच्चा लहसुन आपको सुबह खाली पेट जरूर खाना चाहिए। अगर जो लोग नहीं खा पाते हैं तो इसके लिए जो है लहसुनादि वटी आती है, आप उसका सेवन कर सकते हैं। टैबलेट है, ये क्लासिकल मेडिसिन के तौर पर लगभग सभी ब्रांड बनाती हैं, आप उसका भी सेवन कर सकते हैं, उसका और भी ज्यादा बेनिफिट है, तो इस तौर पर आप उसका भी सेवन कर सकते हैं। कई बार देखा जाता है जो छोटे नौनिहाल बच्चे होते हैं उनका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज्यादा वीक हो जाता है, बहुत ही रोग प्रतिरोधक क्षमता कम रहती है, जिसकी वजह से आए दिन सर्दी, जुकाम, खांसी, निमोनिया उनको पकड़ती रहती है। तो छोटे बच्चों के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि वो अपने माँ का ही दूध पिए। माँ के दूध से बेहतर कुछ नहीं होता। बहुत ही बेस्ट जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है उनकी बनी रहती है। लेकिन उसके बावजूद भी देखा जाता है कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो माँ का दूध पी रहे हैं, उसके बावजूद भी उनकी इम्यूनिटी इतनी वीक होती है कि बार बार वो बीमार पड़ रहे हैं। तो अगर ऐसा देखा जा रहा है तो माँ को सतावर या फिर सतावरी के नाम से आप लोग जानते होंगे, उसका सेवन जरूर करना चाहिए। रात को दूध के साथ, सुबह भी जो है दूध के साथ सेवन जरूर करना चाहिए। दूध की क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी और दूध बेस्ट हो जाएगा, काफी बेहतर क्वालिटी वाला दूध बनने लग जाएगा, जिससे बच्चे जो बार बार बीमार पड़ रहे हैं उससे छुटकारा मिल जाएगा। उसके बाद दो तीन साल से ऊपर के जितने भी बच्चे हैं उनको बादाम जरूर देना चाहिए, ये बहुत ही अच्छा काम करता है। बादाम पर स्पेशल मैंने वीडियो बना रखा है, आप जाकर के देख सकते हैं, चैनल पर पड़ा हुआ है। उसके बाद विटामिन सी वाले फल जितने भी हैं वो आपको जरूर खाना चाहिए, जैसे संतरे, अनानास वगैरह, अंगूर वगैरह आपको जरूर खाना चाहिए। हरी साग सब्जियों का सेवन ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए। इन सब के अंदर जो गुण होते हैं वो आपकी इम्यून पावर को बहुत ही ज्यादा बढ़ाते हैं। हम बिल्कुल गहराई से नहीं समझेंगे, नहीं तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। इन सब पर मैंने वन बाई वन करके वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो चैनल पर देख सकते हैं। तो ये तो रहा घरेलू उपाय। उसके बाद अगर हम आयुर्वेद के औषधि के रूप में अगर हम बात करें कि आयुर्वेद की औषधियों में से आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उसके आयुर्वेद की अगर हम मान करके चलें तो आयुर्वेद के हिसाब से गिलोय धरती पर सबसे बड़ा, सबसे बेहतरीन जो है एक अमृत समान, इसको अमृतवल्ली भी बोला जाता है, एक अमृत समान औषधि है जो आपके इम्यून पावर को बहुत ही जबरदस्त तरीके से बूस्ट करता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। आप जो है गिलोय को, अगर ताजा गिलोय मिलता है, यानी गिलोय का पेड़ अगर आपको मिल जाता है, इसे लताएं होती हैं, अगर मिलता है तो करीब करीब जो है छह से सात या आठ इंच का गिलोय आप ले करके और उसको कूट करके अगर आप उसका काढ़ा बना करके आप पीते हैं, काढ़ा बना लीजिए, उसमें थोड़ा सा काली मिर्च भी डाल सकते हैं, थोड़ा तुलसी का पत्ता डाल सकते हैं, तो जो ये काढ़ा बनेगा ये आपके इम्यून पावर के लिए सबसे बेस्ट काढ़ा बनेगा। चाहे आपको किसी भी प्रकार की एलर्जीज हो, आपका इम्यून सिस्टम वीक हो, या फिर किसी भी प्रकार की जो है सर्दी जुकाम इस टाइप का अगर प्रॉब्लम हो, तो आप देखेंगे कि बहुत जल्द आपको राहत मिल रही है। तो आप इसका काढ़ा भी पी सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो मार्केट में इसका जूस अवेलेबल है, वो ले सकते हैं, लगभग सभी ब्रांड बनाती हैं। गिलोय की घनवटी, गिलोय की टैबलेट मिलता है मार्केट में, आप पतंजलि का भी ले सकते हैं, बहुत सारी कंपनियों का आपको मिल जाएगा। आप इसका जो है टैबलेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह खाली पेट इसका इस्तेमाल करना होता है, रात को सोने से पहले आप इसको जो है एक एक टैबलेट या फिर दो दो टैबलेट लेकर के सो सकते हैं, आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो है बॉडी को ताकत देने के लिए आप एलोवेरा ले सकते हैं, जो हड्डियों के लिए काफी बेहतर होता है। विटामिन सी के लिए आंवला जूस ले सकते हैं, एलोवेरा आंवला जूस एक साथ आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके अलावा अगर हम बात करें ज्यादा बूस्ट करने के लिए, अगर आप ज्यादा वीक है और किसी भी एज की अगर हम बात करें तो आपको अश्वगंधा, इस वक्त जो है जो चल रहा है, जो कोरोना वायरस का जो इन्फेक्शन चल रहा है, इसमें आपको अश्वगंधा जरूर लेना चाहिए।
तीन चीजों को आप मिला सकते हैं दूध के अंदर। रात को जब आप सोने जाते हैं, सोने से पहले खाने के बाद आप दूध जो पीते हैं उसके अंदर आपको अश्वगंधा आधी चम्मच जरूर डालना चाहिए। अश्वगंधा, सतावर और सफेद मूसली, अगर आप तीनों ही चीजें डाल करके अगर आप पीते हैं तो बहुत जल्द से जल्द आपका इम्यून पावर बूस्ट होगा। जैसे कि आप सतावर देख पा रहे हैं, मेरे पास सारी चीजें एक्चुअली हमेशा हमारे घर में यूज होता है। ये रहा अश्वगंधा, पतंजलि का मैं यूज करता हूं। और ये आप देख सकते हैं सफेद मूसली, ये थोड़ी महंगी होती है सफेद मूसली, अगर आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप अश्वगंधा की अगर हम बात करें छप्पन रुपीस का है, और सतावर की अगर हम बात करें तो ये भी सौ ग्राम का जो है एक सौ साठ रुपीस का ये आपको मिल जाता है। तो इस तरीके से आप इन दोनों को ही जो है दूध में मिला करके, आप दूध में मिलाएंगे तो दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपका जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है ये बहुत ही ज्यादा मजबूत हो जाएगी, काफी बलवान हो जाएगी, जिससे आपको रोग जो है इतना जल्दी नहीं पकड़ेगा, आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट हो जाएगा। अगर आप ये भी नहीं कर सकते हैं तो आप स्पिरुलिना आप ले सकते हैं। इस पर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल पतंजलि का स्पिरुलिना विथ मोरिंगा वाला हमारे पास रहता है, मैं हमेशा इसको लेता रहता हूं, जिसकी वजह से हमारे घर में प्रॉब्लम्स कम आती हैं। तो आप ये भी ले सकते हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि जितना मैं बता रहा हूं सारा का ही सारा लेना है आपको। आप एक दो औषधियां आप अपने हिसाब से सिलेक्ट करें जिसमें आप अपने आप को कंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं, वो आप ले सकते हैं। ज्यादा क्रोनिकल प्रॉब्लम जिनको है वो गिलोय का जूस जरूर लें या फिर गिलोय का काढ़ा जरूर बना करके पिएं, इसका बहुत ही जबरदस्त इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बहुत ही ज्यादा जरूरी है इन सब के साथ कि आप प्राणायाम जरूर करें। प्राणायाम के अंदर आपको जो है भस्त्रिका, अनुलोम विलोम और कपालभाति, ये तीन प्राणायाम आपको सभी को जरूर करना चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्राणायाम हैं, लेकिन ये तीन प्राणायाम जो है इम्यूनिटी पावर के लिए, जैसे भस्त्रिका इम्यूनिटी के लिए बहुत ही बेस्ट माना जाता है, इससे आपका इम्यूनिटी जल्द से जल्द बूस्ट होगा। तो ये सारे हमने तरीके बताए। अगर आप ये तरीके आजमाते हैं, खान पान को सही करते हैं, और ये हमेशा एक्चुअली कोई औषधि के रूप में नहीं, जो भी चीजें बताई जा रही हैं ये आपके अपने जीवन में उतार लेना चाहिए, हमेशा लेते रहना चाहिए कुछ ना कुछ, जिससे आपका इम्यून सिस्टम है वो बूस्ट रहेगा, हमेशा सही बना रहेगा, एक ताकतवर बना रहेगा, जिससे वायरल का जो समय बदलते जो इन्फेक्शन होता है वो आपके बॉडी में नहीं आएगा और आप हमेशा बिल्कुल निरोग बने रहेंगे। तो दोस्तों ये था इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने का तरीका। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट पे बताएंगे, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी और अच्छी जानकारी के साथ में, तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.